हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart teachers में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे शिक्षक भर्ती परीक्षा में उत्तीर्ण छात्रों के बारे में, यानी जिन जो अपने आप को सेफ महसूस कर रहे हैं, जिनका 90 और 96 परसेंट और 96 मार्क्स से ऊपर है, यानी जो ऑफिशियल कट ऑफ और ऑफिशियल आंसर की आई है उसके हिसाब से वो अपने आप को पास मान रहे हैं। उनको क्या-क्या प्रिपरेशन करनी है, कैसे काउंसलिंग के लिए तैयार रहना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है और अपना गुणांक किस प्रकार से बनाएंगे, किस किस तरह से मेरिट बनेंगे, कैसे कैसे काउंसलिंग होगी, वो सारी बात इस पर चर्चा करेंगे। तो वीडियो से पहले आपसे एक ही गुजारिश है कि वीडियो में पहली बार आए हैं तो, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंट करके हमें बताइए कि वीडियो कैसा लगा। आते हैं वीडियो पे। तो सबसे पहले आपको ज़रूरत होगी अपने गुणांक की, ठीक है। अगर आपका 90 से ऊपर आ रहा है तो आप अपने आप को पास माने। ओबीसी 90 और जो कट ऑफ आई है जनरल छियानवे नंबर की, तो आप अपने आप को पास मानिए। और जो फालतू के रूमर्स फैल रहे हैं कि भर्ती कैंसिल होगी और पेपर लीक हुआ है, इस पर मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि ये सरकार का काम है, वो जो चाहेगी वही करेगी। लेकिन जो पास हैं उनको कांग्रेचुलेशन, और उनके लिए आगे की क्या स्ट्रेटजी है, क्या करना है, वही हम बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको अपने गुणांक निकालने हैं, ठीक है। गुणांक के लिए मैंने एक लिंक दे रखा है नीचे, ठीक है। इस गुणा इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह का आपको कैलकुलेटर खुल के आ जाएगा गुणांक का, ठीक है। इसके लिए एक अगर आप नहीं निकाल पा रहे हैं तो ऐसा होगा, ठीक है। बाकी गुणांक के लिए आप लोग जानते ही, हाई स्कूल का दस परसेंट, इंटर का दस परसेंट, स्नातक का दस परसेंट और बीटीसी या बीएड का दस परसेंट। बाकी जो उनहत्तर भर शिक्षक भर्ती परीक्षा में जो आपने मार्क्स पाए हैं उसको दो से गुणा करके पाँच से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। फिर उन सबको जोड़ लीजिए, उतना गुणांक आपका बनेगा, ठीक। तो यहाँ पे अगर वैसे नहीं कर पा रहे हैं तो ये ये कैलकुलेटर है, इसमें आप हाई स्कूल का परसेंटेज जो भी है आपका सिक्सटी टू, सेवेंटी, एट्टी जो भी परसेंट है वो आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद इंटर का परसेंटेज डालेंगे, उसके बाद ग्रेजुएशन का डालेंगे, ठीक है। फिर बीटीसी और बीएड का डालेंगे, फिर उनहत्तर हज़ार एग्ज़ाम का परीक्षा का डालेंगे। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, इस वाले बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, बस आपका नीचे यहाँ पे बन के आ जाएगा, आपका गुणांक जो है वो पूरा बन के यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक माइनर सी चीज़ थी, आप लोग गुणांक निकाल लिए होंगे। अगर आप इसमें शिक्षक भर्ती परीक्षा में क्वालिफाई हैं तो गुणांक निकालना कोई बड़ी बात नहीं है। आगे चर्चा करेंगे कि अगर आप इसमें क्वालिफाई हो गए हैं तो आपको प्रिपरेशन क्या करनी है, ठीक है। आपको फालतू के अफवाहों से बचना है, अपने आप को सकारात्मक बनाए रखें और हम्म, अपने डाक्यूमेंट्स पहले मजबूत कर लीजिए, क्योंकि 22 तारीख को रिज़ल्ट आएगा, उसके तुरंत बाद काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अभी हम बता रहे हैं आपको क्या-क्या ज़रूरत होगी और क्या-क्या आपके पास नहीं है, तो आप कंप्लीट कर लीजिए। अभी आपके पास टाइम है, 10-15 दिन का टाइम है, आप सारे डॉक्यूमेंट अपने कंप्लीट कर सकते हैं। जी, ये स्क्रीनशॉट पिछली भर्ती का है, तो इसमें अड़सठ हज़ार पाँच सौ लिखा हुआ है, ठीक है, ये अड़सठ हज़ार पाँच सौ तो इससे इससे कोई मैटर नहीं है, है पिछली बार का, लेकिन जो प्रक्रिया होगी पिछली बार की तरह ही होगी, ठीक है। यानी जो डाक्यूमेंट्स की हमें ज़रूरत होंगे वो पिछली बार की तरह ही होंगे, जो पिछली बार ज़रूरत थे वो भी अब वही अब की बार भी होंगे। तो हम बात करेंगे, इसमें सबसे पहले आपका निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने फॉर्म भरा होगा तो उसमें आप लिखा होगा कि जो निवास प्रमाण पत्र है आपका पाँच साल के अंदर का होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक नहीं बनवाया है या फिर अभी तक आपके पास नहीं है तो आप प्लीज़ निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर करवा दीजिए, ठीक है। निवास प्रमाण पत्र कहाँ से बनेगा? जन सेवा केंद्र से बनता है, ठीक है। आपके तहसील में, आपके गांव एरिया, आपके आसपास जन सेवा केंद्र खुले हुए हैं, ठीक है। तो वहाँ पे जा कर के जनसेवा जनसेवा केंद्र कहते हैं और उनको कहते हैं, हम्म, कई नामों से पुकारते हैं, जो आय, जात, निवास और ये आधार कार्ड भी बनते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आप जा सकते हैं और वहाँ अपना निवास और जाति के लिए आप ज़रूर, अगर आप कैटेगरी में आते हैं तो आप जाति प्रमाण पत्र के लिए भी अप्लाई कर दीजिए। सौ रुपये फ़ीस पड़ती है, कोई माइनर से फ़ीस है, और आप नया जाति और आय बनवा लीजिए। अगर आपका पाँच साल के अंदर का है फिर भी आप दोबारा से बनवा लीजिए, क्योंकि रिस्क नहीं ले सकते। वहाँ पे अगर कह दें कि ये नया होना चाहिए तो आप वहाँ पे तुरंत दिखा सकें। नेक्स्ट है पहचान पत्र। पहचान पत्र यानी आपने जो पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या वोटर आईडी जो भी आपने वहाँ पे फिल किया होगा वो आपको होना चाहिए, ठीक है। आपको रिज़ल्ट आने के बाद एक फॉर्म आएगा, उसमें आपको सब कुछ फिल करना होगा फिर से वैसे ही। और CTET UPTET का सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट होना चाहिए। सर्टिफिकेट यानी जो पहले हैं जिनके पास सर्टिफिकेट है उनके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। जो अब की बार टीईटी पास हुए हैं उनके पास उनकी मार्कशीट होनी चाहिए, नेट वाली मार्कशीट, उसको आप निकलवा लीजिए प्रिंट आउट। नेक्स्ट है बीटीसी और डीएड का अंक पत्र, यानी बीटीसी और डीएड, और यहाँ पे बीएड भी होगा, बीएड, ठीक है, बीएड का अंक पत्र और प्रमाण पत्र। यानी अगर आपने बीटीसी बीएड किया हुआ है तो उसका अंक पत्र और प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र यानी डिग्री या फिर प्रोविजनल, ठीक है। अगर आपको डिग्री नहीं मिल पा रही है तो आप यूनिवर्सिटी जाइए, आपको प्रोविजनल मिल मिल जाएगा। प्रोविजनल का मतलब होता है ये डिग्री के समकक्ष ही होता है, लेकिन वो छः मंथ के लिए मान्य होता है, ये डिग्री के समकक्ष ही होता है, ठीक है। तो ये चार डॉक्यूमेंट ये होने चाहिए। नेक्स्ट आते हैं, टेंथ का अंक पत्र और प्रमाण पत्र, ठीक है, ये सब आप सब लोगों के पास होगा, हाई स्कूल की मार्कशीट और सर्टिफिकेट। नेक्स्ट है ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का अंक पत्र और प्रमाण पत्र, ये बारहवीं का आपके पास होगा ही, ठीक है। ग्रेजुएशन का नहीं है, अगर बीएड बीटीसी का नहीं है तो ये आप लोग निकलवा लीजिए कॉलेज से, ठीक है। 2015 वाले जिनका नहीं आया है वो अपनी मार्कशीट वो उन्होंने नेट से निकलवाया ही होगा एग्ज़ाम देने के लिए, तो वही मान्य होगी, ठीक है। नेक्स्ट है चरित्र प्रमाण पत्र। चरित्र प्रमाण पत्र अभी तो पता नहीं है किस तरह का बनेगा, लेकिन चरित्र प्रमाण पत्र शायद तहसील से बनता है, वो अभी नोटिफिकेशन अभी जारी होगा, उसमें आपको बताया जाएगा चरित्र प्रमाण पत्र कहाँ का होना चाहिए, ठीक है। ये उसके बाद आपको आधार कार्ड और क्या कहते हैं फ़ोटो, दस फ़ोटो जो पासपोर्ट साइज इसमें मांगा तो चार पाँच जाएगा, लेकिन आपको दस फ़ोटो जो है आपको लगानी है, दस फ़ोटो आपके पास होनी चाहिए। तो आपको अगर फ़ोटो नहीं तो फ़ोटो खिंचवा कर रख लीजिए, दस कॉपी आपके पास मिनिमम होनी चाहिए, ठीक है। और सभी डॉक्यूमेंट के दो दो फ़ोटो कॉपी करवा लीजिए, ठीक है। आधार कार्ड होगा आपके पास, नोटरी अभी बाद में ज़रूरत पड़ेगी तो नोटरी उसी टाइम पे बन जाएगी, तहसील से बनती है या फिर कोर्ट से बन जाएगी, कचहरी से बनती है, तो नोटरी भी उस टाइम पे बनवा लेंगे। इतनी त, इतनी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी आपको, तो आप पहले से सतर्क रहिए, पहले से कंप्लीट कर लीजिए, उस टाइम पे फिर दिक्कत हो जाएगी। ऑन टाइम पे, काउंसलिंग के टाइम पे अगर आपने डॉक्यूमेंट नहीं दिखाया तो हो सकता है वहाँ से आपको निष्कासित कर दिया जाए, ठीक है। बाकी किस प्रकार से होगा उस पर छोटी सी चर्चा करेंगे। 22 तारीख को एक आपका रिजल्ट आएगा, उसके एक या दो दिन बाद फिर से नोटिफिकेशन जारी हो, जारी होगा भर्ती का, ठीक है। और हो सकता है वो भर्ती ऑनलाइन, उसका फॉर्म फिल करना हो ऑनलाइन, ठीक है, उस पर आपको अप्लाई करनी पड़ेगी। जो भी पास कैंडिडेट हैं वो उस पर अप्लाई करेंगे, ठीक है, उसमें सारे मार्क्स भरेंगे अपने, जैसे बाकी, बाकी फॉर्म भरा हुआ है टीईटी और शिक्षक भर्ती का, उसमें सारे मार्क्स आपको सही सही फिल करने पड़ेंगे। उसके बाद उसी के आधार पे, आपके गुणांक के आधार पे फिर एक मेरिट बनेगी, उसमें उसी मेरिट पे आपका काउंसलिंग होगी, जिसके ज़्यादा मेरिट होगी उसके पहले होगी, उसके जिसके बाद में होगी। और आशा करते हैं जो लोग 90 से ऊपर हैं वो उनका इसमें हो जाएगा, क्योंकि सब लोग बता अनुमान लगा रहे हैं, हमने भी सिर्फ अनुमान ही लगाया है, ठीक है, ये कहीं सत्य नहीं है कि, लेकिन लग रहा है कि 90 और 100 के ऊपर जो है 30 या चालीस हज़ार कैंडिडेट ही होंगे, तो मैं तो कट ऑफ गिरेगी, लेकिन कट ऑफ हो सकता है पहली फर्स्ट काउंसलिंग कराने के बाद इतने लोगों को भरने के बाद ही गिरे, ठीक है। बाकी जो भी अफवाहें हो चल रही हैं ध्यान मत दीजिए, ठीक है, और बस भगवान से प्रे कीजिए कि ये भर्ती हो जाए। और बाकी भर्ती के लिए ऑल द बेस्ट और कांग्रेचुलेसन, आप पास हो चुके हैं तो। और बस वीडियो पे पहली बार आए हैं तो काम क्या करना है आप लोगों को पता, पता ही है, सब्सक्राइब करना है और चैनल को, वीडियो को लाइक करना है, और जो भी आपकी क्वेरीज हैं वो कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।